हेलो मेरे क्लास टेन के दोस्तों, आपके Politicalscience का जो सिलेबस है ये उसका seventh chapter outcomesofdemocracy या लोकतंत्र के परिणाम। इससे पहले हम एक बार नज़र डाल लेते हैं कि सरकार कितनी प्रकार की होती हैं। ये छह प्रकार की होती हैं और उसमें एक है लोकतंत्र। सरकार किसी भी प्रकार की हो, काम तो उसका एक ही है, देश हित करना, देश हित के लिए सारे काम करना। पर होता है क्या हर वक्त? कभी-कभी तो करप्शन, भ्रष्टाचार, करप्शन, भ्रष्टाचार, लोग पागल होने लगते हैं और आम आदमी सोचता है मैं इसके खिलाफ क्या कर सकता हूँ। लोकतंत्र आम नागरिक को एक बहुत बड़ा हथियार देती है और जो है अपना वोट। अपना वोट डालकर पुराने सरकार को निकालो और नए सरकार को ले आओ। भारत में तो कितनी सारी पॉलिटिकल पार्टीज हैं, ये कुछ उनके सिंबल देखो। इलेक्शन के टाइम पर उनके नेता पब्लिक से अपनी अपनी एजेंडा बताते हैं कि अगर आपने हमें वोट दिया तो हम आपके लिए क्या काम करेंगे। तो जिसकी बात लोगों को पसंद आई, लोग जाकर वोट देते हैं और जब वोट गणना होती है, जिस पार्टी को सबसे ज़्यादा वोट मिले हैं वही पार्लियामेंट में सरकार बनाती है। कभी-कभी ऐसा भी होता है कि किसी एक पार्टी को सबसे ज़्यादा वोट नहीं मिलती तो गठबंधन की सरकार बन जाती है। पहले था ना यूपीए का सरकार और अब एनडीए का सरकार चल रहा है। तो हमने क्या देखा, लोकतंत्र शासन का एक स्वरूप मात्र है, ये कुछ कंडीशंस क्रिएट कर देती है जिससे हम कुछ चीज़ें हासिल कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, हमारे एक दूसरे के बीच में समानता, हर व्यक्ति की गरिमा, बेहतर फैसले लेना, टकराव संभालना और गलतियों को सुधारना। और ये करता है एक सरकार जो रिस्पॉन्सिबल, अकाउंटेबल और लेजिटिमेट, जिम्मेदार, उत्तरदायी और वैध हो। चलो इसको देखते हैं। जिम्मेदारी तो आप समझते ही हो, जिम्मेदारी जिसकी उत्तरदेही भी उसी की ही होनी चाहिए। अदरवाइज क्या होता है कि लोग गलत आदमी को, अ, पॉइंट करने लगते हैं। एजुकेशन सिस्टम को ले लो, ये किसकी जिम्मेदारी है? ये टीचर की है या पेरेंट्स की है या स्कूल मैनेजमेंट की है या कि इंडियन एजुकेशन सिस्टम की है? अगर जिम्मेदारी क्लियर नहीं हो तो सब एक दूसरे को उंगली दिखाएंगे, पर अगर एक बंदा जिम्मेदार हो तो वो भी उत्तरदायी होता है। और इसके लिए हमें मिला है राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट। हम ह-, कोई भी प्रोग्राम के बारे में क्वेश्चन कर सकते हैं और इन्फॉर्मेशन मांग सकते हैं। पार्लियामेंट में भी क्वेश्चंस होती हैं और सरकार उसकी जवाब देती है। तो ये रहा जिम्मेदारी और उत्तरदायी। और वैधता क्या है? वैध का मतलब है जनता द्वारा अनुमोदित। कभी-कभी ऐसा भी होता है कोई तानाशाह, अ, इलेक्टेड लीडर को भगा देता है और खुद ज़बरदस्ती बैठ जाता है और सारे काम उसके हिसाब से करना पड़ता है। चलो हम इसका एक एग्जाम्पल लेते हैं। म्यांमार में, अ, ऑंग सान सू ची उनकी इलेक्टेड लीडर थी। 2021 में सेना ने उनको कैद कर लिया और सेना देश में शासन करने लगी। पूरी जनता उसके खिलाफ सड़कों पे उतर आई और जनता ने कहा हमें आप नहीं चाहिए, हमें अपनी इलेक्टेड लीडर चाहिए, वही हमारी वैध सरकार बनाएगी। तो ये था वैध सरकार।
तो सरकार जब काम करती है उसके कुछ परिणाम भी होते हैं। नंबर वन हमने जो देखा, जिम्मेदारी, उत्तरदायी और वैध सरकार हमें मिलती है democracy में। नंबर टू है, ये सरकार आर्थिक समृद्धि और विकास करती है, that is economic development and growth. Growth का मतलब हमारी जीडीपी को बढ़ाती है और डेवलपमेंट का मतलब देश में कोई ऐसा बंदा ना हो जिसके पास विकास ना पहुंचे। सबके पास विकास पहुंचना बहुत ज़रूरी है। अगर विकास ना पहुंचे तो लोगों के बीच में इनइक्वालिटी और पॉवर्टी, असमानता और गरीबी बढ़ती जाएगी। इसको कम करना है। आज भी हमारे देश में ऐसे जगह हैं जहां सड़क के एक साइड पे सुंदर सुंदर मकान, दूसरे साइड पे केवल झुग्गी झोपड़ी ही मिलेंगे आपको। कहीं तो लोगों के घर में 24 घंटे नल घुमाओ और पानी, और कहीं लोग मीलों चलते हैं पानी लाने के लिए। बच्चे, छोटे-छोटे बच्चे स्कूल तक नहीं जा पाते हैं। तो ये तो असमानता है ना, तो इसको, इसको दूर करना है। चौथे नंबर पे है सामाजिक विविधताओं में सामंजस्य। भारत जैसे देश जो इतना विविध है, जिसमें इतनी सारी भाषाएं बोली जाती हैं, जिसमें कई रिलीजन प्रैक्टिस किए जाते हैं, यहाँ के लोग अगर बोलने लगे कौन बेटर है, कौन बेहतर है, कौन कम है, तब एक दूसरे में खींचातानी शुरू हो जाएगा और कभी-कभी ये तो बढ़ते बढ़ते एक विराट दरार भी बन जाती है। लोकतंत्र का मतलब हम बातचीत करके इन चीज़ों को सुलझाते हैं, बातचीत करके एक अच्छा सोल्यूशन निकालते हैं। तो ये था हमारा पांचवा नंबर। और छठे नंबर पे हम देखेंगे dignity and freedom of citizens, नागरिकों की गरिमा और आज़ादी बढ़ाना। देश का हर नागरिक समान है, ना कोई ऊंचा ना कोई नीचा। आज भी हमारे देश में छुआछूत, जात पात, इसके बड़े प्रॉब्लम्स हैं। लोगों को पानी नहीं लेने देना जाता है, पानी पिएंगे छूना मत हमारे पानी को। इस तरीके से कमज़ोर दलित वर्ग पर जो, जो मिसबिहेवियर होता है, वो उन चाहते हैं कि हमें ऐसा कोई पार्टी मिले जो हमें बेहतर ज़िंदगी दे दिला सके, तो वो अपनी वोट उसी पार्टी को देगी, पुरानी सरकार को हटा के नई सरकार लाएगी और नई सरकार जो उनके लिए इक्वालिटी, समानता लाने की कोशिश करेगी। कभी-कभी समानता में उनको समानता के साथ समानता लाने के लिए पहले इक्विटी क्रिएट करना होता है। कुछ चीज़ें दलित वर्ग को ज़्यादा देनी पड़ती है ताकि वो एक लेवल पे आ जाए जब एक साथ सब इक्वल फल ले सके। तो लोकतंत्र का हमने क्या देखा? ये लोकतंत्र शासन का एक स्वरूप है जो कुछ चीज़ें हासिल कर सकती है और लोगों को सकारात्मक तरीके से इसमें भाग लेना है। People have to participate actively and positively. अब एक प्रश्न आपके लिए, जरा सोच के बताओ तो, क्या ये सारी चीज़ें तानाशाही में संभव है जो लोकतंत्र में मैंने अभी ये छह चीज़ें आपको बताई? देखो, तानाशाही में होता तो है चीज़ें, कुछ चीज़ें तो होती हैं। जो विकास होता है वो बड़ा स्पीड में होता है, त्वरित होता है, क्योंकि एक ही बंदा डिसीजन ले रहा है और जो विकास होगा वो उसी बंदे के हिसाब से ही विकास होगा। पर लोकतंत्र की शक्ति क्या है? ये सबके लिए, सबके द्वारा और सबसे है। तो इसमें सब लोग पार्टिसिपेट कर सकते हैं, सब लोग हिस्सा ले सकते हैं, सब अपनी मत दे सकते हैं और तभी जाकर लोकतंत्र की शक्ति आगे बढ़ती है। तो ये थे लोकतंत्र के परिणाम, छह परिणाम, इनको आप एक बार फिर से देख लो।
आप हमारा वीडियो देखो, फिर चैप्टर पढ़ो, पाँच मिनट में पूरा क्लियर हो जाएगा। एग्जाम में बढ़िया से बढ़िया रिजल्ट करो। Thanks for watching. KseKoshish.